Hello everyone, welcome to Jeevan Darshan classes. आज हम लोग स्लोप के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने आपके सामने एक ग्राफ दिया हुआ है जहाँ पे हमने एक लाइन बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये जो एंगल बन रहा है ना, इसे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब उल्टा घड़ी, ठीक है, जो इस तरीके से होता है, और क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब ऐसे। तो जो भी एंगल हम थीटा लेते हैं ना, उसको हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन लेते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं positive direction of X axis. जब एंटी क्लॉकवाइज जाएगा तो पॉजिटिव होगा, लेकिन अगर इस तरीके से एंगल लोगे तो उसे नेगेटिव बोलेंगे। तो जब भी कोई लाइन है उसका एंगल ले रहे हो थीटा, तो positive direction of X axis होना चाहिए, ठीक है। तभी उस थीटा को हम बोलते हैं इंक्लाइनेशन, ठीक है। इंक्लाइनेशन नाम अभी बस याद रखो, इंक्लाइनेशन। अब यहाँ ध्यान दो, जो ये लाइन है ना, क्या ये वाई एक्सिस को यहाँ पे काट रहा है, क्या एक्स एक्सिस को यहाँ काट रहा है? बिल्कुल काट रहा है। ओरिजिन से लेके जो ये लाइन जिस जगह पे वो इंटरसेप्ट कर रहा है उसको बोलते हैं, जिस एक्सिस को काटेगा उसको बोलेंगे वाई इंटरसेप्ट, और अगर एक्स को काटेगा तो उसको बोलते हैं एक्स इंटरसेप्ट, ठीक है। जैसे कि हमने ये एक लाइन बनाया, देखो जब हमने लाइन को ऐसे बनाया तो हमारा angle positive positive direction of X axis कैसे जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसे। अगर वो ऐसे गया होता तो इंक्लाइनेशन नहीं होता, इसको इंक्लाइनेशन नहीं कंसिडर करेंगे, only this theta will be consider. अब ये जो लाइन है, इस एंगल को हमने बनाया है, यहाँ पे हमने क्या किया, positive direction of X axis, ये थीटा को लिया। अगर हमने इसको लिया होता तो ये गलत होता, ठीक है। और यहाँ पे देखो जहाँ ये लाइन काट रहा है, ओरिजिन से लेके इस लाइन के इंटरसेक्शन पॉइंट तक इस डिस्टेंस को बोलते हैं वाई इंटरसेप्ट, और यहाँ से लेके जो एक्स एक्सिस तक जो डिस्टेंस होता है उसको बोलते हैं एक्स इंटरसेप्ट, ठीक है। तो what is a slope? So M equals to tan theta. Theta जो इंक्लाइनेशन है, अगर हम उसे टैन से कर दें, टैन थीटा कर दें और उसको एम इक्वल्स टू, वही हमारा स्लोप है। स्लोप बोलो या ग्रेडियंट बोलो, बात बराबर है, ठीक है। अब यहाँ देखो हमने जो ये ग्राफ बनाया है, इसमें हमने एक इंटरसेप्ट दिखाया तुम्हें। ये क्या इंटरसेप्ट है? ए, जो positive direction of X axis में है, ठीक है। यहाँ पूरा एक्स पॉजिटिव होता है और ये जो बी है वो negative direction of X axis है। कोई भी क्वेश्चन होगा तो मैं आगे जाके जब बताया जाएगा कि intercept is cutting the negative side of the X axis, तब याद रखना जो काटेगा जो लाइन होगा वो इस तरीके से होगा, क्योंकि यहाँ पर जो लाइन है वो नेगेटिव साइड को काट रहा है, ठीक है। तो ये जो ए होगा वो नेगेटिव साइड में आ रहा है। डिस्टेंस के नज़रिए से देखोगे तो ए कभी नेगेटिव नहीं होगा, लेकिन जो इंटरसेप्ट्स बन रहे हैं वो negative side of the X axis बन रहे हैं, ठीक है। इसके चलते आपको क्या अंतर आएगा, सिर्फ पॉइंट्स के अंतर आएंगे। जो ये पॉइंट होगा वो पॉइंट क्या होगा, माइनस ए कॉमा जीरो हो जाएगा, लेकिन ये जो पॉइंट होगा वो हो जाएगा ए कॉमा जीरो, क्योंकि ये पॉजिटिव डायरेक्शन है। लेकिन अगर बोलेगा Y intercept, negative side of the Y intercept, the axis is cutted, तब याद रखो नेगेटिव साइड दो तरह का हो सकता है, एक इस तरह भी हो सकता है, एक इस तरह भी हो सकता है। और वहां आकर बताएगा कि positive side of X axis and negative side of Y axis, तब ये हो जाएगा negative side of Y axis और एक्स एक्सिस भी नेगेटिव साइड, तो ये हो जाएगा।
ठीक है? तो वो आगे जाके क्वेश्चन जब कराएँगे हम तब आपको क्लियर होगा। अब आते हैं स्लोप के कुछ फॉर्मूले पे। स्लोप आखिर कैसे निकालेंगे? जैसे कि हमने सपोज ये लाइन बनाया, ठीक है, उसमें दो पॉइंट दिया, x one comma y one, दूसरा पॉइंट है x two comma y two, ठीक है, ये है थीटा। अब यहाँ पे हमने इसे परपेंडिकुलर लाइंस बना दिए। अगर मैं इसे ये कहूँ कि ये ये दोनों पैरेलल लाइंस है, तो ये जो थीटा है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हो जाएँगे। ओके, जब ये थीटा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हो जाएगा तब इस लाइन को मिला दो और इस लाइन को मिला दो। क्या तुम्हें ये छोटा ट्रायंगल दिख रहा है कुछ इस तरीके से थीटा? तुम्हें अगर इसका डिस्टेंस पता चल जाए और तुम्हें अगर इसका डिस्टेंस पता चल जाए तो तुम इस थीटा को टैन से कंपैरिजन करके निकाल लोगे, क्योंकि तुम्हें ट्रिग्नोमेट्री पता है। तो ये डिस्टेंस को कैसे पता करेंगे? क्योंकि ये point x one comma y one है, तो क्या हम बता सकते हैं जीरो से लेके यहाँ तक के कितना डिस्टेंस होगा एक्स वन, और अगर ये x two comma y two है तो हम बता सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक एक्स टू डिस्टेंस है। ओके, तो ये दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, x two minus x one. Same ये दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक वाई टू है और यहाँ से लेके यहाँ तक वाई वन है। ये वाई वन और ये वाई वन सेम है, इसलिए ये पूरा जो पूरा वाई टू से ये पूरा छोटू वाई वन वाई माइनस होगा तो ये डिस्टेंस मेरा निकल जाएगा। तो ये जो है मेरा आया y two minus y one और ये पूरा जो आया x two minus x one, ठीक है। और टैन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर है y two minus y one divided by y two x two minus x one. Okay, अब यहाँ ध्यान दो, अब हमने एक लाइन बनाया, अब दोनों लाइंस को इंटरसेक्ट करवाएँ। जैसे कि हमने थ्री डी ज्योमेट्री में भी पढ़ा था, कोई दो लाइंस जब भी इंटरसेक्ट करते हैं तो दो तरह के एंगल्स बनाते हैं, एक थीटा और दूसरा है पाई माइनस थीटा। ये पाई माइनस थीटा कहाँ से आया सर? ये पूरा का पूरा एंगल जो है, क्या ये 180 डिग्री नहीं है? बिल्कुल। और इस पूरे 180 डिग्री को ही हम पाई ना कहते हैं, ट्रिग्नोमेट्री शब्दों में पाई कहते हैं। इस पूरे पाई से इस छोटे थीटा को हटा दो तो क्या होगा, ये आधा वाला एंगल, ये जो आधा बचेगा वो हो जाएगा पाई माइनस थीटा। ओके, हमने क्या किया, इसे माना है थीटा वन और ये positive direction of x axis है, दोनों तो देखो positive direction of x axis है, थीटा वन थीटा टू। अब यहाँ पे तुम अपना ट्रायंगल वाला बुद्धि लगाओ। ट्रायंगल वाला बुद्धि क्या है कि sum of internal angles equals to external angles, means theta one plus theta is equals to theta two. Okay, अब थीटा को यहीं रखो और वहाँ भेजो तो theta two minus theta one हो जाएगा। अब ये चेंज हो सकता है, हो सकता है कि तुमने इसे कंसिडर किया हो थीटा टू और इसे कंसिडर किया हो थीटा वन, ठीक है, तो वो चेंज होगा। हो सकता है किसी ने लिया हो theta one minus theta two, ठीक है। बाद में अब हम यहाँ पर बैठाएँगे टैन दोनों तरफ, तो क्या होगा, tan theta equals to tan of theta two, theta one minus theta two कर दो या theta two minus theta one कर दो, बात बराबर है, क्योंकि आगे जाके मैं तुम्हें बताऊंगा वो क्या होता है। देखो टैन थीटा वन एक फॉर्मूला होता है, tan theta one minus tan theta two. Trigonometry is the basic thing, आपको पहले समझ जाना चाहिए। इस सम को मतलब स्ट्रेट लाइन पढ़ने से पहले ट्रिग्नोमेट्री पढ़ लो, तब आपको क्लियर होगा ज़्यादा चीज़ें। Tan theta one into tan theta two.
बेसिक जानकारी, ज़्यादा आप नहीं भी पढ़ोगे तो डीपली थोड़ा सा एक्सपेंशन तक पढ़ लो, sine two two theta, tan theta का एक्सपेंड क्या होता है वो सब पढ़ लो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ ध्यान दो, टैन थीटा वन क्या हो जाएगा, उसको हम बोल सकते हैं सर एम वन, और टैन थीटा टू हो जाएगा एम टू, क्योंकि स्लोप होता है, जैसे हमने पढ़ा था M equals to tan theta. So हम क्या लिख सकते हैं, टैन थीटा वन मतलब एम वन, और यहाँ हो जाएगा one plus M one into M two. अब हमने इसे मॉड में रख दिया, क्यों? क्योंकि अगर मान लो ये जो हमारा थीटा है वो अगर कोई अक्यूट एंगल हुआ, अक्यूट का मतलब 90 से लेस हुआ, तो ये चेंजेस हो सकते हैं, माइनस आ सकता है, तो इसे मॉड रहेगा तो ये हमेशा आंसर जो है पॉजिटिव में आएगा। लेकिन ये थीटा अगर ऑब्ट्यूस हो गया, इस तरफ हो गया, तो इसको हम टैन थीटा को कैसे लिखेंगे, equals to minus of mod बाहर में M one minus M two divided by one plus M one into M two, ठीक है। हमेशा हम इसको इसी तरह लिखेंगे, ओके। तो उस तरीके से वो टैन का जो ऑब्ट्यूस एंगल आएगा वो हमेशा नेगेटिव में आएगा और वो इसी एंगल को माइनस साइन को हमेशा दर्शाएगा, ओके। हम जब सम करेंगे तब आपको और अच्छे से क्लियर होगा। I hope you like the video, please do like and subscribe. Thank you.